नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ओजांक आईएएस एकेडमी में। लास्ट सेशन जो हमारा हुआ था उसमें हमने डिस्कस किया था नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया को, उत्तर पूर्वी भारत को, और उसमें आ, कुछ पार्ट जो है वो हमारा अभी अधूरा रह गया था, कुछ पार्ट हमने कवर कर लिया था, तो उसे हम आज आगे बढ़ाएंगे। बट उससे पहले जो कोर्सेज अवेलेबल है हमारे, उनके बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दूं कि <clears throat> prelims की जो तैयारी कर रहे हैं बच्चे, उनके लिए एक प्रीलिम्स स्पेशल बैच जो है वो हमारा स्टार्ट हो चुका है, ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। जो बच्चे ज्वाइन करना चाहते हैं अभी भी उनके पास में ऑप्शन अवेलेबल है कि वो इसे ज्वाइन कर सकते हैं, तो जल्दी से जल्दी इसे ज्वाइन करें। और अगर डिटेल कुछ जानना चाहते हैं तो इस दिए हुए नंबर पर कॉल करके बात कर सकते हैं। हिस्ट्री जो है वो कुमार नलिन सर जो है वो आपको कवर करवाएंगे, पॉलिटी विजेंद्र सर जो है वो आपको कवर करवाएंगे, इकोनॉमी कुसुम मैम कवर करवाएंगे, ज्योग्राफी मैं आपको कवर करवाऊंगा और साइंस वैभव सर कवर करवाएंगे। मेजर पार्ट जो करंट अफेयर्स का है उसे खुद ओजांग सर और कुसुम मैम आपको कवर करवाएंगे। मात्र दस हज़ार रुपये का एक कोर्स है। जो भी बच्चे रह गए हैं किसी कारण से, किसी टेक्निकल प्रॉब्लम से या किसी और किसी भी कारण से, तो वो अभी भी उनके पास समय है कि वो इसे जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर ले। नेक्स्ट जो हमारा बैच अवेलेबल है जीएनस मेंस का जो बैच है वो हमारे पास अवेलेबल है। प्रीलिम्स प्लस मेंस की सिलेबस की कंप्लीट कवरेज जो है वो इसके अंदर होगी। जीएस पेपर वन से लेके जीएस पेपर फोर तक का कंप्लीट सिलेबस आप लोगों का कवर करवाया जाएगा। लाइव क्लासेस जो है वो होंगी एनी टाइम लर्निंग ऐप पर और रिकॉर्डेड भी आपको अवेलेबल रहेगी एक साल की वैलिडिटी के साथ। जिस दिन से आप ज्वाइन करेंगे उसके एक साल तक आपको कोर्सेज जो हैं, क्लासेस जो हैं वो अवेलेबल रहेंगी। अगर आप इसे ज्वाइन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। डिटेल आप दिए हुए नंबर पर कॉल करके जान सकते हैं। सीसेट अगेन बहुत सारे बच्चे हैं जो कि सीसेट से बहुत ज़्यादा घबराते हैं, बहुत ज़्यादा डरते हैं, क्योंकि सीसेट कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में एक भ्रांति जो है वो बैठ जाती है कि मैथ्स जो है वो काफ़ी टफ होती है या रीजनिंग जो है वो काफ़ी टफ होती है, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं है। बस वो हमारा एक मन का भ्रम होता है और उस मन के भ्रम को दूर करने के लिए हमारे सीसेट के जादूगर विजेंद्र सर जो हैं वो आप लोगों को इस कोर्स का गाइडेंस जो है, इस कोर्स में गाइडेंस जो है वो प्रोवाइड करेंगे। और हमारा बैच जो है वो फर्स्ट ऑफ फेब से स्टार्ट हो चुका है ऑलरेडी। अभी भी आप लोगों के पास समय है, जो भी बच्चे ज्वाइन करना चाहते हैं मात्र फाइव थाउजेंड रुपीज़ का कोर्स है, <clears throat> join कर सकते हैं। और बाकी की डिटेल जो है वो दिए हुए नंबर पे कॉल करके और जानकारी अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। कॉन्सेप्टर बैच, हमारा एक नया कॉन्सेप्टर बैच जो है वो अभी स्टार्ट होने जा रहा है। ट्वेल्थ के बाद जनरली बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि हम आईएएस की तैयारी कैसे करें, उन्हें कोई गाइडेंस नहीं मिल पाता है, क्या तरीका हो हमारा, क्या अप्रोच हो हमारी, वो सभी कुछ जो है वो आपको कवर करवाएंगे। खुद ओजांग सर जो है वो आपको गाइडेंस प्रोवाइड करेंगे और आपका ट्वेल्थ के बाद किस प्रकार से आईएएस की तैयारी की जा सकती है, ये पूरा का पूरा प्रोग्राम जो है वो हमारा कॉन्सेप्टर बैच में रहता है, सिखाया जाता है आप सभी को। और क्लासेस हमारी एनी टाइम लर्निंग ऐप पर लाइव क्लासेस जो है वो होंगी आपकी। अगर आप डेमो क्लासेस भी देखना चाहते हैं तो एनी टाइम लर्निंग ऐप पर डेमो क्लासेस भी अवेलेबल है, आप उनको भी देख सकते हैं। और जानकारी के लिए आप इस दिए हुए नंबर पर कॉल करके बात कर सकते हैं, आपको और जानकारी प्रोवाइड कर दी जाएगी। एनसीईआरटी पढ़ने का क्या अप्रोच हो यूपीएससी को क्रैक करने के लिए, यूपीएससी एग्जाम को क्रैक करने के लिए क्या तरीका होता है जिससे कि एनसीईआरटी को पढ़ा जाता है, एनसीईआरटी को पढ़ने में बच्चे जनरली क्या गलतियां कर देते हैं, वो सारी चीज़ें ओजांग सर खुद जो हैं वो आपको गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं, आपको सिखाते हैं कि एनसीईआरटी को पढ़ने का क्या तरीका होता है, क्या अप्रोच होती है जिससे कि सिविल सर्विसेज के एग्जाम को क्रैक किया जा सकता है। तो बहुत ही नॉमिनल प्राइस पर यह कोर्स जो है वो आप लोगों को अवेलेबल है। सिक्स थाउजेंड रुपीज़ की नॉमिनल प्राइस पर यह कोर्स अवेलेबल है। एडमिशन के कुछ ही दिन बचे हैं, जो भी बच्चे ज्वाइन करना चाहते हैं कर सकते हैं। और जानकारी चाहते हैं तो इस नंबर पर कॉल करके ले सकते हैं। कॉन्सेप्टर ईसीएस बैच हमारा मोस्ट सक्सेसफुल बैच, जिसमें कंप्लीट प्रिपरेशन, प्रीलिम्स, मेंस सारी प्रिपरेशन जो है वो कंप्लीट प्रिपरेशन करवाई जाती है। ओजांग सर खुद बच्चों के साथ में इंटरेक्ट करके उनको गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं, क्या तरीका होता है, क्या पढ़ना चाहिए, क्या नहीं पढ़ना चाहिए, किस तरीके से पढ़ना चाहिए, क्या तरीका नहीं होना चाहिए हमारा, ये सारी चीज़ें जो है वो सारा गाइडेंस जो है वो ओजांग सर प्रोवाइड करते हैं। प्रीलिम्स प्लस मेंस का कंप्लीट कोर्स है ये। जो भी बच्चे इसे ज्वाइन करना चाहते हैं इसे ज्वाइन कर सकते हैं। ट्वेंटी ट्वेंटी टू के लिए अपीयर हो रहे हैं उनको ये कोर्स जो है वो ज्वाइन करना चाहिए। और डिटेल जो है वो आपको इस नंबर पर प्रोवाइड कर दी जाएगी, आप इस नंबर पर कॉल करके बात कर सकते हैं। आते हैं आज के टॉपिक पर। और आज का टॉपिक, जैसा कि लास्ट क्लास में मैंने आपको एक क्वेश्चन पर छोड़ा था, कंसिडर दी फॉलोइंग हिल्स, कुछ पहाड़ियां जो है वो आपको दी है, डफला, मिरी, अबोर, मिशमी, गारो, खासी और जयंतिया। सात पहाड़ियां, सात हिल्स जो है वो आपको दी हैं। और क्वेश्चन हमसे ये पूछा है, which of the above hills are part of the Himalaya, Himalaya का भाग इनमें से कौन कौन सी है। तो हमने लास्ट क्लास में भी देखा था कि गारो, खासी और जयंतिया ये तीनों हमारी जो हैं वो पार्ट हैं, हिमालय का पार्ट नहीं है, हिमालय का पार्ट नहीं है। ये हमारा ईस्टर्न प्लेटू, पूर्वी पठार का भाग है, ईस्टर्न प्लेटू या पूर्वी पठार का भाग है। तो ये तीनों हमारा ऑप्शन हो नहीं सकता। आप इनमें से एलिमिनेशन भी अगर आप लगाएंगे तो ऑल ऑफ the above नहीं हो सकती, फाइव सिक्स सेवन नहीं हो सकती। अब जो बचती है one two three, one two three four, अगर आप देखेंगे वन टू थ्री फोर चारों जो है वो हमें हिमालय का एक्सटेंशन देखने को मिलती है। तो आंसर हो जाता है हमारा B, that is one two three and four only. ये आंसर जो है वो हमारा यहाँ पर निकल करके आता है। चलिए आगे देखते हैं आप पासेस, दर्रे। दर्रों की अगर हम बात करें तो एक मेजर पास जो यहां हमें देखने को मिलता है that is Bumla.
मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, ला मतलब दर्रा होता है। बुमला, बुमला जो है वो तिब्बत को तवांग से कनेक्ट करता है। अगर आप यहां देखेंगे एक शहर आपको दिखाई देगा तवांग, अरुणाचल प्रदेश का एक शहर तवांग। तो तवांग को तिब्बत से कनेक्टिविटी जो है वो प्रोवाइड करता है बुमला। यहीं अगर आप इसके दक्षिण में देखेंगे तो एक और आपको पास दिखाई देगा, that is Bomdila. Bomdila लिख देता हूं मैं नाम यहां पर, बॉमडीला। बॉमडीला अगेन बॉमडी पास जो है, बॉमडी दर्रा जो है वो कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है तवांग और rest of the Arunachal Pradesh से, या मेजर अगर मैं कहूं तो ईटानगर, ईटानगर जो कि अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल है उसको कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है, जोड़ता है तवांग से। तवांग या अगर मैं कहूं कि आसाम के प्लेन्स, आसाम के मैदान जो है, ब्रह्मपुत्र के मैदान जो है, उनसे कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है तवांग को बॉमडीला। अगेन ये एक पास है, एक मेजर पास हमें दिखाई देता है, मेजर दर्रा जो है वो हमें दिखाई देता है। एक और दर्रा जो है वो यहाँ आपको दिखाई देगा, that is Tunga pass. Tunga दर्रा आपको यहाँ पर दिखाई देगा, जो कि अरुणाचल प्रदेश की जो अबोर हिल्स हैं उन अबोर हिल्स को तिब्बत से कनेक्टिविटी प्रोवाइड कराता है। यहां देखेंगे आप एक पास आपको मिलेगा, that is Diphu pass, Diphu दर्रा। ये दिफू दर्रा जो है वो कनेक्टिविटी प्रोवाइड कराता है म्यांमार और अरुणाचल प्रदेश के बीच की कनेक्टिविटी जो है ये हमें देता हुआ दिखाई देता है। यहाँ कुछ और पासेस जो है वो उन्हें आप देखते जाएंगे, जैसे कि कमजोंग पास, यहाँ आप देखेंगे चौकन पास, चौकन दर्रा, यहाँ आपको मिलेगा पुंगांत पास, पुंगांत दर्रा, यहाँ आपको मिलेगा पॉक्सो पास, पॉक्सो दर्रा। ये कुछ मेजर पासेस है, लेकिन इनमें से अगर आप दीफू पास को याद रखेंगे तो आपका काम हो जाएगा। दीफू दर्रा जो है वो काफी फेमस दर्रा है जो कि कनेक्टिविटी प्रोवाइड कराता है अरुणाचल प्रदेश और <clears throat> Myanmar को। तो ये कुछ मेजर पासेस जो है, मेजर दर्रे जो हैं वो हमें देखने को मिलते हैं। इन क्षेत्रों में कोई बहुत बड़े दर्रे जो है वो हमें देखने को नहीं मिलते। नेक्स्ट हम बात करते हैं सिटीज की, शहरों की। शहर अगर हम देखें तो देखिए अरुणाचल प्रदेश में अगर हम चलें तो अरुणाचल प्रदेश में कोई बड़ा शहर जो है वो है ईटानगर, यहाँ की कैपिटल। नेक्स्ट एक और शहर जो है वो बॉमडीला है, तवांग है, ये जो मैं ऑलरेडी आपको दिखा चुका हूं। इस तरफ अगर आप जब बढ़ेंगे तो यहाँ आपको मिलेगा एक पासीघाट, एक शहर जो मिलेगा that is Pasighat, Brahmaputra की दिहांग रिवर जो है उसके किनारे आपको देखने को मिलेगा। इधर आप बढ़ेंगे तो आपको मिलेगा तेजू, लोहित नदी के किनारे, और जो परशुराम कुंड मैंने लास्ट सेशन में आपको कहानी सुनाई थी वो परशुराम कुंड जो है वो यहाँ आपको देखने को मिलेगा। अगर हम नागालैंड में चलते हैं तो नागालैंड में कैपिटल मिलेगी आपको कोहिमा, और उसके पास में ही आपको एक शहर जो है वो आपको देखने को मिलेगा दीमापुर। उसके बाद दक्षिण में बढ़ेंगे मणिपुर में। मणिपुर की कैपिटल इंफाल, लगभग सेंटर में आपको दिखाई देगी इंफाल। उससे और दक्षिण में बढ़ेंगे तो मिजोरम, मिजोरम की कैपिटल आपको दिखाई देगी आइजॉल। यहाँ कोई बहुत बड़े शहर जो है वो हमें नहीं देखने को मिलते हैं। लगभग ये वाला क्षेत्र जो हम देख रहे हैं, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम वाला जो क्षेत्र हम देख रहे हैं, त्रिपुरा और ये वाला, ये डेवलपमेंट जो है, विकास जो है वो यहाँ पर बहुत कम हमें दिखाई देता है। इसीलिए हम देखते हैं ना, अ, सरकार जो है वो जितनी भी अ, स्कीम्स निकालती हैं, कुछ भी निकालती है, तो वो आ, कोई भी सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स जो होती हैं उनमें हम देखते हैं कि दूसरी जगहों पर सरकार जो है, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है, केंद्र सरकार जो है उसका सपोज मान लीजिए सेवेंटी परसेंट हिस्सा है, स्टेट गवर्नमेंट का मान लीजिए थर्टी परसेंट हिस्सा है, लेकिन जब हम वही स्कीम्स नॉर्थ ईस्ट में इंप्लीमेंट होती देखते हैं तो वहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट का हिस्सा जो है वो नाइन्टी परसेंट तक हो जाता है, उन सरकारों का सिर्फ दस परसेंट रह जाता है, क्योंकि इन क्षेत्रों का विकास जो है, डेवलपमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं हुआ है। उसके बाद अगर आप देखेंगे त्रिपुरा, त्रिपुरा की कैपिटल अगरतला, बांग्लादेश के बॉर्डर पर आपको दिखाई देगी अगरतला। उसके बाद यहाँ ये पूरा पार्ट जो है ये आसाम है। आसाम के अंदर अगर आप देखेंगे तो यहाँ एक शहर मिलेगा सिलचर, थोड़ा नॉर्थ में जाएंगे आपको मिलेगा दीफू, थोड़ा नॉर्थ वेस्ट में जाएंगे आपको मिलेगा नौगांव, नौगांव। उससे थोड़ा ऊपर की तरफ अगर आप बढ़ेंगे तो यहाँ एक आइलैंड आपको दिखाई देगा जो कि वर्ल्ड का सबसे बड़ा रिवराइन आइलैंड है, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वारा निर्मित नदीकृत द्वीप है, जिसका नाम है माजुली। कमेंट सेक्शन में आप लोग मुझे बताएंगे माजुली किसके लिए फेमस है, वहां पर कौन सा कल्चर जो है, कौन सी संस्कृति जो है वो हमें देखने को मिलती है। ये माजुली आइलैंड इतना बड़ा है, हालांकि ये भी अपरदन से, इरोजन से ग्रस्त है, बट इतना बड़ा है कि इसे आसाम सरकार ने, आसाम की गवर्नमेंट ने पूरा एक डिस्ट्रिक्ट डिक्लेयर किया हुआ है। मतलब ये नदी जा रही है, नदी के बीच में एक द्वीप है माजुली आइलैंड, ये अपने आप में एक डिस्ट्रिक्ट है। आपको अगर यहाँ जाना है तो आप इधर से आएंगे, फिर फेरीज जो है वो आपको मिलेंगे, आप अपना व्हीकल भी ले जा सकते हैं यहाँ पे, टू व्हीलर फोर व्हीलर जो भी ले जाना चाहें, फेरीज जो है वो अवेलेबल होंगी, फेरी पे अपनी गाड़ी को चढ़ा दीजिए, वो फेरीज जो है वो आपको इस आइलैंड तक ले जाएंगे, फिर आप आराम से आइलैंड के ऊपर अपनी गाड़ी से घूमिए, फिर वापस जब आपको आना है तो फेरी की हेल्प से आप वापस मेनलैंड पर आ सकते हैं। इतना बड़ा आइलैंड ये हमें देखने को मिलता है जो कि अपने आप में एक डिस्ट्रिक्ट है। आसाम गवर्नमेंट ने इसको एक डिस्ट्रिक्ट डिक्लेयर किया हुआ है। माजुली के पास में ही आपको एक शहर मिलेगा जिसका नाम है जोरहट। जोरहट शहर जो है वो आपको देखे, देखने को मिलेगा। नेक्स्ट, ब्रह्मपुत्रा नदी के किनारे अगर आप नीचे नीचे बढ़ते जाएंगे तो आपको मिलेगी आसाम की कैपिटल दीसपुर। लेफ्ट बैंक पे, बाएं किनारे पर आपको मिलेगी दीसपुर। और अगर आप उसी at the same time right bank पे देखेंगे, दाएं किनारे पे देखेंगे तो आपको एक शहर मिलेगा जिसका नाम है गुवाहाटी।
गुवाहाटी शहर जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। और आगे बढ़ेंगे अगर आप ब्रह्मपुत्रा नदी के किनारे किनारे तो आपको मिलेगा धुबरी। धुबरी जो है सादिया से लेके धुबरी, ये वाला जो पार्ट है, यहाँ से सादिया से लेकर के धुबरी वाला जो पार्ट है वो पूरा का पूरा पार्ट नेशनल वाटरवे नंबर टू के नाम से जाना जाता है, राष्ट्रीय जलमार्ग दो के नाम से जाना जाता है। सादिया से लेकर के धुबरी वाला क्षेत्र <clears throat> इसी नाम से जाना जाता है। तो ये कुछ मेजर सिटीज हैं। मेघालय में जब आप एंटर होंगे तो यहाँ आपको मिलेगा शिलोंग, मेघालय की कैपिटल। शिलोंग से साउथ में जाएंगे तो आपको मिलेगा मासिनराम और चेरापूंजी। विश्व के सबसे ज्यादा वर्षा वाले स्थान जो है या वेटेस्ट प्लेस जो है मासिनराम चेरापूंजी, जहां पर कि लगभग 12,000 मिलीमीटर से भी ज्यादा बारिश हमें देखने को मिलती है। 1200 एम एम से भी ज्यादा, सॉरी 1200 सेंटीमीटर से भी ज्यादा बारिश जो है वो हमें देखने को मिलती है। पूरे साल की एनुअल रेनफॉल जो है वो काफी ज्यादा हमें देखने को मिलती है। <clears throat> तो भारत का भी सबसे आर्द्रतम स्थल है, विश्व का भी सबसे आर्द्रतम स्थल हमें ये देखने को मिलता है, मासिनराम चेरापूंजी वाला क्षेत्र। चलिए आगे बढ़ते हैं। बायोस्फीयर रिजर्व्स की अगर हम बात करें तो देखिए मेघालय का जो ये क्षेत्र है ये नोकरेक बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में जाना जाता है। आसाम का मानस जो है वो एक मानस बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में जाना जाता है, मानस नदी के आसपास का जो क्षेत्र है। डिब्रू साइखोवा हमारा एक और बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो हमें देखने को मिलता है। और अरुणाचल प्रदेश में दिहांग दिबांग रीजन जो है वो हमारा एक बायोस्फीयर रिजर्व देखने को मिलता है। ये वाला पूरा रीजन जो है, जैसा कि हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि हमारे जो बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स जो हैं, उन बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट में चार हॉटस्पॉट जो है वो इंडिया में देखने को मिलते हैं। और उन चार हॉटस्पॉट्स में से एक जो है वो हमारा हिमालय है, हिमालय वाला क्षेत्र plus Indo Myanmar region, Indo Burma क्षेत्र जो है, इंडो म्यांमार रीजन जो है वो भी हमारा एक मेन हॉटस्पॉट, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट हमें देखने को मिलता है। और बायोस्फीयर रिजर्व्स की बात करें तो मेघालय में एक, आसाम में दो और अरुणाचल प्रदेश में एक बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो हमें देखने को मिलता है। वहां पर बायोडाइवर्सिटी जो है वो हमें काफी अच्छी देखने को मिलती है, जैव विविधता जो है वो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में हमें काफी अच्छी देखने को मिलती है। उसके बाद अगर हम नेशनल पार्क्स की बात करें तो नेशनल पार्क्स देखिए, यहाँ जो मानस रिवर आ रही है आसाम में, उसके किनारे एक नेशनल पार्क हमें देखने को मिलता है, that is Manas national park. उससे थोड़ा सा ईस्ट में जाएंगे हमें मिलेगा ओरांग नेशनल पार्क। उससे थोड़ा और ईस्ट में जाएंगे हमें मिलेगा काजीरंगा नेशनल पार्क। उसके थोड़ा नॉर्थ में देखेंगे हमें मिलेगा नामेरी नेशनल पार्क। उससे हम थोड़ा और आगे बढ़ेंगे हमें मिलेगा डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क। अरुणाचल प्रदेश में बढ़ेंगे हमें मिलेगा मौलिंग नेशनल पार्क। उसके बाद अरुणाचल प्रदेश में इधर बॉर्डर पर आएंगे, अगर हम म्यांमार बॉर्डर पर आएंगे तो हमें मिलेगा नामदफा नेशनल पार्क।
उसके बाद हम नागालैंड में जब आएंगे तो हमें मिलेगा इंटाकी या एंटाकी नेशनल पार्क, अलग अलग नामों से जाना जाता है, इंटाकी या एंटाकी, स्पेलिंग जो है वो अलग अलग देखने को मिलती है। मणिपुर में जब हम आएंगे तो लोकटक लेक में हमें देखने को मिलेगा काइबुल लामजाओ नेशनल पार्क, जो कि संगाई डियर के लिए, संगाई हिरण के लिए फेमस है। वर्ल्ड का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क है। संगाई डियर या डांसिंग डियर के नाम से भी इसे जाना जाता है, नाचते हुए हिरण के रूप में भी जाना जाता है। उसके बाद हम मिजोरम में बढ़ेंगे तो हमें मिलेगा मुरलेन नेशनल पार्क और Phawngpui blue mountain national park. Murlen national park और Phawngpui blue mountain national park. जैसा मैंने आपको कहा बायोडायवर्सिटी बहुत ज़्यादा रिच है इस क्षेत्र की, तो नेशनल पार्क्स जो हैं वो भी हमें इस क्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेंगे। त्रिपुरा में अगर हम जाते हैं तो यहाँ हमें मिलता है बाइसन नेशनल पार्क, जिसे राजबाड़ी नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है। थोड़ा नॉर्थ में बढ़ेंगे तो आपको मिलेगा clouded leopard national park. Clouded leopard हमने देखे थे ट्रांस हिमालयन रीजन में, सॉरी स्नो लेपर्ड हमने देखे थे ट्रांस हिमालयन रीजन में। यहाँ जो हमें रीजन देखने को मिलता है that is clouded leopard national park. उसके बाद हम मेघालय में बढ़ते हैं तो यहाँ हमें देखने को मिलता है बलफक्रम नेशनल पार्क और यहाँ पर हमें मिलता है नोकरेक रिज या नोकरेक नेशनल पार्क। ये अगर हम सेवन स्टेट्स को देखें तो सातों ही राज्यों में, सेवन स्टेट्स में हमें सारे के सारे राज्यों में नेशनल पार्क्स जो है वो देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट टाइगर रिजर्व्स की अगर मैं बात करूं तो मानस नेशनल पार्क जो हमने देखा था वो एक टाइगर रिजर्व भी है। ओरांग नेशनल पार्क जो हमने देखा था वो एक टाइगर रिजर्व भी है। काजीरंगा नेशनल पार्क जो हमने देखा था वो एक टाइगर रिजर्व भी है। नामेरी नेशनल पार्क जो हमने देखा था वो एक टाइगर रिजर्व भी है। नामेरी के पास में एक टाइगर रिजर्व अलग से देखने को मिलेगा हमें, जिसका नाम है पक्के, पक्के टाइगर रिजर्व हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। अगर हम अरुणाचल प्रदेश के बॉर्डर पर जाते हैं तो यहाँ कामलांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मिलती है, जिसको कि कामलांग टाइगर रिजर्व के नाम से भी जाना जाता है। नामदफा नेशनल पार्क जो हमने देखा था वो अपने आप में एक टाइगर रिजर्व भी है। और यहाँ मिजोरम में हमें एक और टाइगर रिजर्व देखने को मिलता है, that is Dampa tiger reserve. तो ये कुछ टाइगर रिजर्व्स जो हैं वो भी हमें इस क्षेत्र में देखने को मिलते हैं। रामसर साइट्स की अगर हम बात करें तो ब्रह्मपुत्रा नदी के किनारे जो झीलें पाई जाती है, छोटी छोटी झीलें जो पाई जाती है, मैदानी भाग है तो नदी का पानी जो है वो अलग अलग झीलों तक पहुंच जाता है, उनमें भरा रहता है, तो उन झीलों को इस क्षेत्र में बील कहा जाता है।
बिल कहा जाता है। और ब्रह्मपुत्र के मैदानों में जो सबसे बड़ा बील पाया जाता है that is Deepor Beel. Deepor Beel जो है यहाँ का एक फेमस बिल है, आसाम के अंदर हमें देखने को मिलता है। ये हमारी एक रामसर साइट भी है, यानी कि वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस जिसे हम कहते हैं, अंतर्राष्ट्रीय महत्व के आर्द्र भूमियों के रूप में एक आर्द्र भूमि हमें दीपोर बिल देखने को मिलती है। एक जो मैंने यहाँ बताई थी आपको लोकटक लेक, लोकटक झील, जिसमें कि मैंने अभी आपको बताया था काइबुल लामजाओ नेशनल पार्क देखने को मिलता है, जो जहां पर कि संगाई डियर, संगाई हिरण हमें देखने को मिलता है। और ये भारत का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क है, India's only floating national park है लोकटक लेक, जिसके अंदर काइबुल लामजाओ नेशनल पार्क जो है वो हमें देखने को मिलता है। यहाँ पर कुछ फुमदीज जो हैं वो ऐसी ऐसी हमें देखने को मिलती है। उन फुमदीज के ऊपर ये हिरण जो है वो कूदता रहता है, संगाई डियर जो है वो एक फुमदी से दूसरी फुमदी पर कूदता रहता है। और अगर हम त्रिपुरा में जाएं तो रुद्रसागर लेक, रुद्रसागर झील जो है वो भी हमारी एक रामसर साइट हमें देखने को मिलती है। तो ये तीन रामसर साइट्स जो हैं वो इधर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स की अगर हम बात करें, उत्तर पूर्वी राज्यों की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। अब आज के सेशन का क्वेश्चन आप लोगों के लिए, इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो आप लोग मुझे देंगे। आ, तीन स्टेटमेंट्स आपको दिए हैं और कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है ये आपको बताने हैं। तो ये हमारा आज का सेशन जो है वो कंप्लीट होता है। इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में मुझे देंगे। आ, इसका सही आंसर क्या होगा ये मैं आपको नेक्स्ट सेशन के अंदर बताऊंगा। तो चलिए आज के सेशन को यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं अगले सेशन में। Thank you, thank you everyone.